Back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों जितने भी F Y, S Y, T Y, M com, M com part two, M A, ये जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका एग्जाम हो चुका है, इन सभी स्टूडेंट को अपने रिजल्ट का इंतजार है। तो दोस्तों बता दो कि Mumbai University ने रिजल्ट कुछ, कुछ स्टूडेंट का डिक्लेयर कर दिया है। किन स्टूडेंट का डिक्लेयर किया गया है, किन का नहीं किया गया है, इस वीडियो में डिटेल आप लोगों को बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिए। और जितने भी न्यू स्टूडेंट चैनल पे जुड़ रहे हैं, एजुकेशन अपडेट पाने के लिए प्लीज इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि Mumbai University के तरफ से F Y B com, F Y B A, F Y B S C I T semester pattern के स्टूडेंट का रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया गया है। आपके एग्जाम के रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है, जिसके रिलेटेड मैंने आप लोगों के लिए ये आर्टिकल भी लिखा है जो मेरे वेबसाइट पे है। इसलिए दोस्तों आप लोगों से हमेशा रिक्वेस्ट करता हूं कि दोस्तों आप सभी दोस्त मेरे वेबसाइट साथ ही साथ मेरे टेलीग्राम चैनल जो Mumbai University और Suraj Patel Education का है, प्लस आप जिस कोर्स के हो, आप एफ वाई तो एफ वाई में जुड़ जाइए, एस वाई एस वाई में जुड़ जाइए, हर का लिंक दिया हुआ आप जुड़ जाइए। साथ ही साथ मेरे इस चैनल यूट्यूब चैनल पर भी आप जुड़ जाइए, बिकॉज ये तीनों जगह, तीनों प्लेटफॉर्म यूट्यूब, टेलीग्राम और वेबसाइट पे आप लोगों को हमेशा अपडेट मिलेगा, ये मेरा प्रॉमिस है दोस्तों आप लोगों से। दोस्तों अभी जिन स्टूडेंट का रिजल्ट आउट कर दिया है Mumbai University ने, उनका लिंक मैंने इस वेबसाइट पे दिया हुआ है और जो मैं ऑलरेडी टेलीग्राम चैनल पे भी दे दिया है, तो आप वहां से भी इस वेबसाइट को ओपन करके ये देखिए, आपको ओपन करने का भी तरी-, तरीका बता देता हूं। आप इस लिंक पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा। और मैं इस लिंक को न्यू टैब में ओपन करना चाहता हूँ, इसलिए राइट क्लिक करके मैं इसको न्यू टैब में ओपन कर रहा हूँ। आप हर, हर मतलब F Y B A, F Y B com, F Y B S C I T का इस तरीके से लिंक ओपन कर सकते हो, आप जो भी स्ट्रीम से हो। और दोस्तों इसे इस तरीके से जाके जो भी ये लोडिंग होने का टाइम ले, उन्हें लोड होने दीजिए, आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा, जो मैं इधर ऑलरेडी ओपन करके रखा हुआ है। दोस्तों ये एफ वाई बी ए का है, ये F Y B S C I T का है, ये एफ वाई बी कॉम का है। दोस्तों ये आपका रिजल्ट है। आपको आपका रिजल्ट पता चले कि आपका पास या फेल सक्सेसफुली है कि नॉट सक्सेसफुली है। ये देखिए दोस्तों इधर आपका सीट नंबर दिया है, आप अपना सीट नंबर देख लीजिए कि आपका कौन सा सीट नंबर है। अगर आप पास है तो दोस्तों आपको सक्सेसफुली दिखाएगा, अगर आप फेल है या एग्जाम अटेंड नहीं किए हो तो अनसक्सेसफुल मतलब फेल दिखाएगा। अगर आपको केटी लगी हुई है तो अनसक्सेसफुल केटी दिखाएगा। तो दोस्तों आप इस तरीके से जाइए, आप अपना रिजल्ट फाइंड आउट कर लीजिए।
आप सभी दोस्तों को बेस्ट ऑफ लक आपके रिजल्ट के लिए। और जो भी अपडेट दोस्तों अदर सब्जेक्ट को लेके आने वाला है मैं आप लोगों को जल्द से जल्द बताऊंगा, आप इसका फिक्र ना कीजिए। और अगर आपको कोई और भी क्वेरी हो तो प्लीज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों को आपकी क्वेरी को जरूर सॉल्व करूंगा। फिर से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।